नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार प्रत्येक माह में दो बार एकादशी तिथि आती है, एक शुक्ल पक्ष में और दूसरी कृष्ण पक्ष में। एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने का विधान है। मान्यता है कि एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने से सभी प्रकार की मनोकामनाएं पूरी होती हैं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि जनवरी 2024 में एकादशी कब है, दिन व दिनांक क्या रहेंगी और एकादशी की तिथि क्या रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी एकादशी व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। जनवरी माह की पहली एकादशी है सफला एकादशी। सफला एकादशी 7 जनवरी 2024 दिन रविवार को है। पौष कृष्ण एकादशी तिथि का आरंभ होगा 6 जनवरी की रात बारह बजकर इकतालीस मिनट पर और समाप्ति होगी 7 जनवरी की रात बारह बजकर छियालीस मिनट पर। पौष माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी को सफला एकादशी के नाम से जाना जाता है। मान्यता है कि सफला एकादशी करने से सभी प्रकार की मनोकामनाएं पूरी होती है। जनवरी माह की दूसरी एकादशी पौष पुत्रदा एकादशी 21 जनवरी 2024 दिन रविवार को है। पौष शुक्ल एकादशी तिथि का आरंभ होगा 20 जनवरी की शाम सात बजकर छब्बीस मिनट पर और समाप्ति होगी 21 जनवरी की शाम सात बजकर छब्बीस मिनट पर। पौष माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी को पौष पुत्रदा एकादशी के नाम से जाना जाता है। कहता है कि पौष पुत्र एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने से संतान से संबंधित सभी प्रकार की समस्याओं से मुक्ति मिलती है। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।